हेलो फ्रेंड्स, मैं चंदन एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ SUCCESS MANTRA with DEEPAK RAI के इस यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग कोडिंग डिकोडिंग को पढ़ेंगे। तो क्लास स्टार्ट करने से फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, अगर आप UPSSSC PET 2023 की कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे अर्जुन बैच से जुड़िएगा। इस बैच में आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, टॉपिक वाइज पीडीएफ नोट्स मिलेगा, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस होंगे, जीके जीएस की ई बुक्स मिलेंगी, मॉक टेस्ट की व्यवस्था होगी और साथ में करंट अफेयर्स के नोट्स मिलेंगे। देखो फ्रेंड्स, ऐसे तो हमारे इस बैच की जो फीस है ना, ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन अभी एक ऑफ़र के तहत हम लोग इसको नाइन्टी नाइन रुपये में सेल कर रहे हैं। इसे नाइन्टी नाइन रुपये में लेने के लिए आपको coupon code P T twenty three apply करना पड़ेगा। तो आप प्ले स्टोर पे जाइए, वहाँ से अप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, है ना। अप्लीकेशन डाउनलोड करके आप आराम से ये बैच परचेस कर लीजिए और एकदम टेंशन फ्री अपनी तैयारी कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखो क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, आप वीडियो को पूरा देखिएगा, है ना, वीडियो को आपको एंड तक देखना है। साथ में अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। आप इसको पूरा देखना, लास्ट में कुछ क्वेश्चंस आपके लिए रखे गए हैं जिसका आंसर आपको कमेंट में करना है। और फ्रेंड्स आपको क्लास जैसे भी लगे आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए, ठीक है। आपके कमेंट और लाइक से ना हमें एक प्रकार की एनर्जी मिलती है जिससे कुछ नया करने के लिए हमारे अंदर इच्छा उत्पन्न होती है। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और साथ में आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपको जैसा भी लगता है, अच्छा बुरा जो भी समझ में आता है आप कमेंट करिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहले अगर हम लोग बात करेंगे ना कोडिंग और डिकोडिंग, तो सबसे पहले देखो कोडिंग होता क्या है। अगर कोडिंग की बात करेंगे ना, कोडिंग का मतलब ये होता है कि, कि जो विशेष शब्द होते हैं, मतलब कोई भी शब्द है उसको अपने मूल रूप से हटा के किसी अन्य रूप में प्रकट करने का जो तरीका होता है उसी को कोडिंग कहते हैं ना। इसको मूल रूप में नहीं लिखा जाएगा। जैसे बॉय है ना, तो बॉय को बॉय नहीं लिखा जाएगा। अब बॉय न लिख करके किसी विशेष भाषा में या किसी विशेष प्रकार से किसी विशेष रूप से इसे बॉय को कुछ और लिख लिखा जा सकता है, इसी को कहते हैं कोडिंग, है ना। जो शब्द हैं इनको मूल रूप से अन्य रूप में प्रकट करने का की जो तरीका होता है उसी को हम लोग कोडिंग कहते हैं, ठीक। अब डिकोडिंग की बात करेंगे तो जो कोड दिया रहता है ना उसी को हल करके मूल शब्द को ढूंढना डिकोडिंग कहलाता है। तो देखो आपको कोडिंग और डिकोडिंग दोनों क्लियर हो गया। कोडिंग का मतलब क्या होता है, जो मूल शब्द हैं इनको किसी अन्य प्रकार से प्रदर्शित करने की तकनीक को हम लोग कोडिंग कहते हैं, है ना। और डिकोडिंग क्या होता है, जो कोड दिया रहता है इसको सॉल्व करके इसको फाइंड आउट करना, इसको हल निकालना क्या कहलाता है, डिकोडिंग कहलाता है। तो आपको इसका मतलब पता चल गया, ठीक। अब देखो कोडिंग डिकोडिंग को अच्छा करने के लिए, इसमें मास्टर होने के लिए आपको कुछ चीज़ों पर विशेष ध्यान देना है। तो चीज़ क्या है मैं आपको बता देता हूँ। चलिए अगले स्लाइड पे चलते हैं तो देखते हैं वहाँ पे क्या देखने के लिए मिलेगा। देखो रुकिए एक मिनट, ये रहा, अगले स्लाइड पे हम लोग आ चुके हैं, है ना। यहाँ पे देखो लिखा है अल्फ़ाबेट प्लेस वैल्यू। अगर कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस को आप सॉल्व करना चाहते हैं तो अल्फ़ाबेट की प्लेस वैल्यू जो है ना, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा। अब आपको अल्फ़ाबेट की प्लेस वैल्यू फॉरवर्ड डायरेक्शन और बैकवर्ड डायरेक्शन दोनों तरीके से आपको याद करना है। फॉरवर्ड का मतलब ए टू जेड है ना, और बैकवर्ड का मतलब है जेड टू ए, है ना। इस तरीके से आपको फाइंड आउट कर लेना। देखिए ए टू जेड की बात करेंगे, यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बता दे रहा हूँ इसे कैसे याद कर रहे हैं, आप कर लीजिएगा। देखो ए की बात करेंगे, ए का मतलब है एक, बी की जो प्लेस वैल्यू है ये दो है, सी की प्लेस वैल्यू तीन है, डी की प्लेस वैल्यू चार है। इसी तरीके से आप निकालेंगे ई एफ जी एच, आप लास्ट तक जाएंगे तो जेड की प्लेस वैल्यू ट्वेंटी सिक्स, ठीक। आपने फॉरवर्ड डायरेक्शन से याद कर लिया, ठीक। अब बैकवर्ड डायरेक्शन से अगर आपको याद करना है ना, तो आपको ऐसा नहीं कि ऐसा लिख के याद करेंगे जेड बराबर एक है, वाई बराबर दो है, या और लास्ट में आप जाएंगे तो ए बराबर ट्वेंटी सिक्स मिलेगा। आपको ये रटना नहीं, अगर आपने फॉरवर्ड डायरेक्शन से याद कर लिया है तो जो फॉरवर्ड की वैल्यू है अगर सत्ताईस में से उसे माइनस करेंगे ना तो आपको बैकवर्ड की वैल्यू मिल जाएगी। इस चीज़ को याद रखिएगा। देखो अब जैसे मान लीजिए ए का फॉरवर्ड डायरेक्शन का मान एक है ना, तो बैकवर्ड डायरेक्शन ट्वेंटी सिक्स से सत्ताईस में से एक माइनस करिएगा ट्वेंटी सिक्स मिलेगा। तो देखो आप याद रखिएगा सत्ताईस माइनस, यहाँ पे मैंने लिख दिया forward is equal to backward, है ना। तो इस फार्मूले के थ्रू भी आप बैकवर्ड डायरेक्शन को याद रख सकते हैं, आसानी से याद रखिएगा, है ना। तो अल्फ़ाबेट की प्लेस वैल्यू याद रख लीजिएगा। इसके बाद देखो इसके ना कुछ ट्रिक्स भी होते हैं, तो मैं उन ट्रिक्स को लिख दे रहा हूँ, आप उससे थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगा तो आप जल्दी याद कर लेंगे। देखिए ये ट्रिक क्या है, अगर हम लोग इन ट्रिक्स की बात करेंगे तो यहाँ पे कुछ मैं ट्रिक्स लिख दे रहा हूँ जिसकी सहायता से आप आसानी से याद रख सकते हैं। चलिए तो देखिए इसकी ट्रिक क्या बनेगी, यहाँ पे क्या ट्रिक आ सकता है। देखो यहाँ पे जैसे एक ट्रिक है ई जो टी, है ना। ई जो टी क्या बताता है, देखिए ये पाँच पाँच की सीरीज पे चलता है। ई पाँचवें नंबर पे है, है ना, जे दसवें नंबर पे है, ओ पंद्रहवें नंबर पे है, टी बीसवें नंबर पे और वाई पच्चीसवें नंबर पे, है ना। अब इसके आसपास चीज़ें आप आराम से फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। इसके अलावा एक ट्रिक होता है सिफिलोरक्स, है ना, C F I L O R U X, है ना। ये तीन का मल्टीपल होता है। जैसे देखिए तीन पर है ये सी, एफ का है छः, आई का है नौ, एल बारहवें नंबर पे है, ओ पंद्रहवें नंबर पे है, आर अठारहवें नंबर पे है, यू इक्कीसवें नंबर पे और एक्स चौबीसवें नंबर पे है। तो देखो ये इसका ट्रिक है, आप यहाँ से भी फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक सलाह दूंगा, आप थोड़ा सा मेहनत कर लीजिएगा, घर पे आप लिख लिख के ना आसानी से याद कर लीजिएगा। इन सब के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है। होता क्या है ना, एग्ज़ाम में आपको लगता है कि हम फाइंड आउट कर लेंगे, लेकिन उतनी जल्दी आसानी से चीज़ें कवर नहीं हो पाती और वहाँ पे हमारा समय ख़राब होता है। तो आपको एक काम करना है, देखो आपको करना क्या है, आप अभी से ना रोज़ का एक रूटीन बना लीजिए। आपको दिन में एक बार या दो बार इसकी प्लेस वैल्यू लिखनी है, है ना, रिवर्स और फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों तरीके से, जैसे A one B two C three, ऐसे आपको ना कोशिश करना है कि दिन में एक से दो बार आप लिखिए, इससे आपको आसानी से याद हो जाएगा और आपको दिक्कत नहीं बनेगा। नहीं तो वहाँ पे दिक्कत आती है, ऐसा लगता है ना कि हो जाएगा लेकिन हो नहीं पाता है, ठीक है। बाकी इसके अलावा देखो ये आपने क्लियर कर लिया है ना। अब इसके बाद देखो और क्या याद होना चाहिए, इसके बाद आपको अपोजिट लेटर्स भी याद होने चाहिए। अपोजिट लेटर्स का मतलब मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ क्या होता है अपोजिट लेटर्स का मतलब। देखिए आपने प्लेस वैल्यू याद कर लिया है ना। अब रुके एक मिनट, ये डिस्प्ले में थोड़ा सा साफ कर लूँ, बोर्ड पे जगह बन जाए। देखिए अपोजिट लेटर्स की बात करें, जैसे देखिए ए का अपोजिट होता है जेड, बी का अपोजिट होता है वाई, सी का अपोजिट होता है एक्स, है ना। तो इसको अलग-अलग तरीके से सेट करते हैं, अलग-अलग लोग ट्रिक बनाते हैं, आप भी उस तरीके से बना सकते हैं। मैं यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिख दे रहा हूँ, कुछ ट्रिक्स है कुछ डायरेक्ट है, तो आप अपने हिसाब से देख लेना जो आपको सुविधाजनक लगे। देखिए अगर बात करेंगे अपोजिट लेटर्स का जो ट्रिक होता है वो ट्रिक क्या है अपोजिट लेटर्स की। देखिए ए का जेड है तो इसको बोलते हैं आज, है ना, बी का वाई मतलब बॉय या फिर बाय जैसे याद रखना है, सिक्स है ना, सी एक्स ये सिक्स हो गया, डी डब्लू है ना, ड्यू है ना, इसके बाद ई यू, देखो यू है ना, ये याद रखिएगा यू है ना, उफ यू का एफ हो जाएगा, जी टी रोड है ना, जी का टी हो जाएगा, हाई स्कूल एच का एस हो जाएगा, आई आर इंटर कॉलेज हो गया है ना, जे क्यू जंगल क्वीन है ना, इसके बाद के पी कमला पसंद या फिर पी के जो भी आप बोलना चाहें है ना, इसके बाद एल ओ है ना, एल ओ, इसके बाद एम एन है ना, ये सब अपोजिट लेटर्स है, जैसे ए का अपोजिट है जेड और जेड का ए है ना, बी का वाई और वाई का बी है ना, सी का एक्स, एक्स का सी, डी का डब्लू, डब्लू का डी है ना। इस तरीके से आप इसको याद कर लीजिएगा। देखो इसके अलावा ना ये तो आप डायरेक्ट रट, रट सकते हैं, बाकी आप ट्रिक के साथ जाना चाहते हैं तो इसका एक ट्रिक होता है एस, देखिए shirt S S I R T G L O V E, देखो सर्ट जी लब है ना, देखो एस एच ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, है ना, आई आर ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, टी जी ये एक दूसरे के अपोजिट है, एल ओ ये एक दूसरे के अपोजिट है और वी ई ये एक दूसरे के अपोजिट है ना। तो यहाँ से आप इसको याद रख सकते हैं ना। इसके अलावा मन भी आप बोल सकते हैं एम एन है ना। तो याद करेंगे तो काफ़ी आसानी से आप प्लेस वैल्यू को याद रख सकते हैं, अपोजिट लेटर्स को याद रख सकते हैं। इसको याद रखने से आप कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस को बड़े आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। देखिए यहाँ पे अच्छा ये ट्रिक लिखा है, मतलब ये ट्रिक मैंने आपको यही पीछे समझा दिया। ट्रिक मतलब जो प्लेस वैल्यू की ट्रिक थी, प्लेस वैल्यू का मतलब इजोटी है ना, इजोटी ये वाला क्रम है ना, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, ये मैंने आपको समझा दिया है ना। इसके बाद सल्ट, देखिए इजोटी के बाद सीफी लोरेक्स है ना, सीफी लोरेक्स, ये मैंने आपको समझा दिया, है ना। इस ये तीन का मल्टीपल होता है, है ना। बाकी प्लेस वैल्यू की बात करेंगे तो आज बाय सिक्स ड्यू, ये मैंने समझा दिया। देखो फ्रेंड्स आप क्या करिएगा, आप इसको ना ये जो पूरा ट्रिक है इसको कमेंट में ऐड कीजिएगा। कमेंट में ऐड करने से ना चीज़ें आपको याद हो जाएंगी, तो एक बार ज़रूर आप कमेंट में ऐड करिएगा। आप ये एजोटी, सिफिलोरेक्स, आज बाय सिक्स से पूरा और साथ में सल्ट जी लब, है ना, ये ज़रूर से आप कमेंट में ऐड करिएगा। ऐसा करने से चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। चलिए अब और भी आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट स्लाइड पे आप देखो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन दिया है ना कि इसमें किस किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। अगर कोडिंग डिकोडिंग की बात करेंगे, देखिए plus one minus one type, इसका मतलब क्या है। देखिए plus one minus one type का मतलब ये होता है कि जो भी वर्ड्स होंगे ना उसके कोड आपको एक आगे बढ़ा के देगा या एक पीछे करके देगा। इसका मतलब क्या है, जैसे एग्जांपल मैं समझा रहा हूँ। देखो अभी यहाँ पे मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि कितने टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है, बाकी क्वेश्चंस आगे कराएंगे। देखो मान लीजिए ऐसे दिया है टाइप वन में, देखो यहाँ पे plus one plus minus one type क्या कहते हैं, मान के चलो आपके पास लिखा है बी ओ वाई, है ना। अभी हम लोग फिलहाल में प्लस वन का टर्म देख रहे हैं। देखो ऐसे बोल देगा कि वाई को हमने लिख दिया है सी पी जेड, है ना, और आप ऐसे बोलेगा किसी भाषा में बॉय को सी पी जेड लिखा जाता है, तो बताइए गर्ल को क्या लिखा जाएगा, ये आपका क्वेश्चन बनेगा। देखो बॉय को क्या लिखा गया, सी पी जेड लिखा गया, और गर्ल का कोड आपसे पूछ रखा है, तो आप ध्यान से देखो। देखो यहाँ पे बी क्या है, बी से सी बना है मतलब प्लस एक हुआ है, है ना, ओ से पी बना है मतलब प्लस एक हुआ है, और वाई से जेड बना है, यहाँ पर भी प्लस एक हुआ है। तो क्या हुआ है कि सभी चीज़ों को ना प्लस एक एक करके लिखा है। तो जब आपको आंसर लिखना होगा, देखो गर्ल से आप प्लस एक आएंगे तो जी से एच हो जाएगा, आई से जे हो जाएगा, आर से यस हो जाएगा और एल से एम हो जाएगा। तो प्लस एक का मतलब ये होता है जो भी कोड रहेगा इसमें चीज़ें एक एक अक्षर आगे की लिखी होंगी, है ना। अब अगर माइनस एक होता तो यही क्या होता है, चीज़ों को एक एक अक्षर पीछे लिखा जाता। चलिए एक क्वेश्चन माइनस एक का भी दिखा देते हैं आपको, है ना। तो देखिए प्लस एक आपका क्लियर हो गया। प्लस एक टाइप में क्या होता है कि चीज़ों को एक एक अक्षर आगे लिखा है। देखो माइनस एक की टाइप की अगर बात करेंगे, जैसे देखिए ऐसा लिखा है कि मान के चलिए बॉय दिया है, है ना, बोलेगा एक निश्चित कूट भाषा में बॉय को लिखा जाता है ए, है ना, पी, रुको, आ, इसके पीछे आना है एन, है ना, और एक्स। देखो ऐसे बोल दिया कि बॉय को ए एन एक्स लिखा जाता है, यहाँ पे माइनस एक है। देखो बी में से एक कम हुआ ए आ गया, है ना, ओ में से एक कम हुआ एन आ गया, है ना, और ऐसे वाई में से एक कम हुआ तो एक्स आ गया। तो यहाँ पे कोई भी वर्ड दे देगा, बोल देगा। फिर जैसे मान के चलिए मैंने आपके सामने लिख दिया है कि मान लीजिए एम ओ एन ई वाई, मनी का कोड बताइए। देखो जब मनी का कोड पूछेगा तो आपको क्या करना है, एक एक पीछे जाना है ना, एक एक लेटर पीछे जाएंगे तो आपको मनी का कोड मिल जाएगा। जैसे देखिए एम से एक पीछे जाएंगे तो एल है ना, ओ से एक पीछे जाएंगे तो एन, एन से एक पीछे जाएंगे तो एम, ई से एक पीछे आएंगे तो डी और वाई से एक पीछे आएंगे तो एक्स, है ना। तो इस तरीके से ये कोड बन जाएगा, ठीक। तो देखो यहाँ पे प्लस वन और माइनस वन टाइप आपको क्लियर हो चुका होगा। इसमें क्या होता है, एक अक्षर आगे या एक अक्षर पीछे लिखा जाता है, ठीक, ये हो गया। अब चलिए अब और भी टाइप को देखते हैं। देखो दूसरा टाइप यहाँ पे दिया है प्लस टू और माइनस टू टाइप, है ना। Plus two minus two type का मतलब क्या है, यहाँ पे चीज़ें ना अब प्लस एक नहीं होंगी, अब की बार ना प्लस दो या माइनस दो होंगी। जैसे मान के चले यहाँ पे लिखा है कैट, है ना, बोलेगा एक निश्चित कूट भाषा में कैट को, अब मान के चले कैट का कोड हम लोग लिखते हैं। देखिए यहाँ पे दो दो आगे ले जाना है ना, तो सी को डी न लिख के ई लिखेगा, ए को बी न लिख करके सी लिखेगा और टी को यू न लिख करके भी लिखेगा। अभी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखाते हुए चल रहा हूँ। देखो सी से क्या किया, ये दो अक्षर आगे चला गया, प्लस दो हो गया, है ना। ए से भी क्या हो गया, प्लस दो हो गया है, और साथ में टी से भी क्या हो गया, प्लस दो हो गया। देखो ये प्लस दो दो है ना, तो यहाँ से आपके सामने कोई क्वेश्चन देगा, है ना, मान लीजिए आपको क्वेश्चन दे देगा कि आप बॉय का कोड बताइए, है ना, बॉय का कोड बताइए, तो यहाँ पे आपको बॉय का कोड फाइंड आउट करना है। देखो जब कभी भी ये लास्ट में जेड पे पहुँच जाएगा ना, तो जेड के बाद वापस से आपको ए कैलकुलेट करना है, तो यहाँ पे आप प्लस दो कर सकते हैं, है ना, आसानी से आपका कोड निकल आएगा। इसी तरीके से क्या होगा, अब अगर माइनस दो टाइप का क्वेश्चन रहेगा तो माइनस दो में क्या करेगा, चीज़ें दो दो डायरेक्ट, मतलब दो दो अक्षर बैक लेके जाएगा। जैसे समझिए मान लो ऐसे लिखा है कि, अ, एक कोड लिखते हैं enjoy, E N J O Y, ठीक। इसको मैं यहाँ पे कोड नहीं लिखता हूँ, आपको ना माइनस दो करके डायरेक्ट इसका कोड बताना है, कोड कमेंट करना है कि क्या आएगा, है ना। जैसे अभी आपने देखा था बॉय को उसने लिखा था, तो यहाँ पे प्लस दो नहीं माइनस दो करके आपको कमेंट करना है कि इसका आंसर क्या आएगा, ठीक। तो देखो या तो डायरेक्ट क्वेश्चन रहेगा plus one minus one type, plus two minus two type. इसके अलावा ना तीसरा टाइप इसमें क्या हो सकता है, इसमें आपको अल्टरनेट टाइप पे क्वेश्चन देगा। अल्टरनेट का मतलब देखो यहाँ पे लिखा है plus one minus one type. जैसे देखो आपके सामने क्या होगा, एक बढ़ेगा एक घटेगा। देखो ऐसे लिखेगा, बॉय को एक निश्चित कोट कूट भाषा में लिखा जाता है सी एन एक्स और सी एन जेड, है ना। रुकिए इसको सी एन है ना जेड। अब पूछेगा कि मान लीजिए बॉय का कोड है, अब आपसे पूछ लेगा कि मैन का कोड बताइए, है ना। देखो बॉय को इसने क्या लिखा है सी एन जेड, देखो बी से प्लस एक गया है, है ना। अब ओ से एन हो गया, मतलब क्या हुआ है माइनस एक हुआ है, है ना, माइनस एक। और जो वाई है वाई से जेड हो गया, फिर से प्लस एक हुआ है। देखो प्लस एक माइनस एक और प्लस एक, ये तरीका चल रहा है। तो यहाँ पे मैन का कोड पूछा है तो मैन के लिए आप क्या लिखेंगे, यम का एन हो जाएगा, है ना। ए से एक पीछे जाना है, पीछे नहीं जा सकते मतलब जेड हो जाएगा, और यन से एक पीछे जाएंगे तो यम, तो ये इसका कोड हो जाएगा। तो इस तरीके से आता है। देखो अब ये प्लस एक पहले ना होकर के पहले माइनस एक भी हो सकता है, इसमें कोई बाध्यता नहीं है। ये माइनस एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक, ये भी तरीका चला सकते हैं, ठीक। तो ये मैंने कुछ बेसिक बेसिक से टाइप्स बताएं। चलिए और भी आगे बढ़ते हैं। देखिए जैसे प्लस एक माइनस एक टाइप चल रहा था ना, वैसे plus two minus two type चलता है। प्लस टू माइनस टू का मतलब क्या होता है कि चीज़ों को दो दो अक्षर आगे लिखा जाएगा। जैसे मान लो ऐसे बोलेगा कि बॉय है, बॉय का कोड देखो यहाँ पे हम माइनस लेके चलते हैं पहले, ठीक है। तो माइनस यहाँ पे करेंगे तो जेड हो जाएगा, है ना। फिर प्लस की बात करेंगे तो क्यू हो जाएगा, और यहाँ पे अगर माइनस करेंगे तो ये देखो चौबीस से बाईस मतलब यहाँ पे कितना आ जाएगा, वी आ जाएगा। अब देखो ऐसे बोलेगा कि बॉय जो है ना, क्वेश्चन दिया रहेगा कि बॉय का कोड ये निकल के आता है। अब आपसे पूछ लेगा चेयर, चेयर का कोड बताइए, ठीक है, कुछ भी पूछ सकता है। मैं यहाँ पे चेयर लिख रहा हूँ। देखो बॉय का कोड क्या लिखा है, देखो बी से यहाँ पे क्या किया है, माइनस दो किया है, है ना। यहाँ पे ओ से क्या किया है, प्लस दो किया है, और वाई से क्या किया है, माइनस दो किया है। तो सेम टू सेम यही चीज़ आपको लगाना है, माइनस दो प्लस दो माइनस दो प्लस दो और माइनस दो, ये चीज़ आप लिख लेंगे, आपका कोड निकल के आ जाएगा। देखो अगर माइनस दो करेंगे तो यहाँ पे ए मिलेगा, है ना, प्लस दो करेंगे तो एच के बाद क्या हो जाएगा, जे आ जाएगा, है ना। इसके बाद फिर से माइनस दो करेंगे तो यहाँ पे वाई आ जाएगा, और यहाँ पे अगर प्लस दो करेंगे तो के मिल जाएगा, और फिर से माइनस दो करेंगे तो कितना मिल जाएगा, देखिए यहाँ पे पी पी मिल जाएगा, है ना। तो इस तरीके से आप फाइंड आउट कर लेंगे तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए जे वाई के पी, है ना। देखिए प्लस दो माइनस दो मैंने दो तक लिया है, कभी कभी ये तीन तक भी आगे जा सकता है, तो इसके लिए आपको तैयार रहना है, है ना। इसमें ऐसा हो सकता है कि आपको प्लस तीन भी आगे मिल जाए। इसके अलावा देखो एक तरीका और भी यहाँ पे लिखा है, है ना, कि अपोजिट लेटर टाइप क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं, है ना। अपोजिट लेटर टाइप्स इनका मतलब क्या होता है, देखो इनका मतलब ये है ना कि अभी अभी आपने पीछे पढ़ा था कि ए को हम लोग जेड लिखते हैं, है ना, ए को जेड लिखते हैं, है ना, बी को वाई लिखते हैं। तो क्या होगा कि कोड को ना डायरेक्ट अपोजिट लिख देगा। जैसे देखो यहाँ पे बोलेगा कि एक निश्चित भाषा में मैन को, देखो मैन यहाँ पे दिया है, आपसे पूछेगा कि मैन को लिखा जाता है एन जेड एम, है ना, और आपसे पूछ लेगा बताइए बॉय का कोड क्या है, है ना। देखिए आपसे क्या बोला कि मैन को क्या लिखा जाता है, एन जेड एम लिखा जाता है, आप बताइए बॉय का कोड क्या बनेगा। तो ध्यान दीजिएगा, देखो यम का अपोजिट यन लिखा गया है, ठीक, ये अपोजिट है, ए का अपोजिट जेड हो गया और वापस से एन का अपोजिट एम हो गया, है ना, इसमें अपोजिट है। तो यहाँ पे जब बॉय के कोड को फाइंड आउट करना होगा तो आप क्या लिखेंगे, बॉय के कोड को आप फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बी का अपोजिट क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, ओ का अपोजिट क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा, और वाई का अपोजिट क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से इसको आप फाइंड आउट कर लेंगे। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा, अपोजिट लेटर टाइप में भी ऐसे क्वेश्चंस बन सकते हैं। अब अपोजिट लेटर टाइप के बाद देखो इसके बहुत ढेर सारे टाइप हैं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे जो मैं आपको कुछ लिमिटेड बता रहा हूँ, बस इतना ही है। धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करने लगेंगे ना तो चीज़ें अपने आप क्लियर हो जाएंगी, आपको समझ में आने लगेगा। देखिए यहाँ पे अब मैंने अलग अलग ना लिख के मैंने सबको लिख दिया मिक्स टाइप, है ना। मिक्स टाइप का मतलब ये होता है कि जितने भी अन्य प्रकार के टाइप बन सकते हैं, अब सबकी बात हम लोग थोड़ा थोड़ा करते हैं। देखिए अब यहाँ पे ना कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको अल्टरनेट लिख के दे दे, अ, मतलब अल्टरनेट, सॉरी मैं अल्टरनेट बोल के डायगनली अपोजिट लिख दे। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है मान लीजिए C H A I R, है ना, चेयर है, चेयर को क्या करेगा, देखो आर को इधर भेज देगा, ऐसे लिख देगा आर आई ए एच सी, है ना। ये डायगनली अपोजिट कर दिया एक दूसरे को और फिर आगे कोई वर्ड दे देगा और आपसे पूछ लेगा, जैसे मान के चले एप्पल का कोड बताइए क्या होगा। देखो यहाँ पे इसने क्या किया ना, चेयर को, अ, जो सी सबसे पहले था इसको सबसे लास्ट में भेज दिया। तो ऐसे आप यहाँ पे फाइंड आउट कर लेंगे, ए को इधर कर लेंगे, है ना, ए पी पी एल ई, तो ये, ये भी आपके, आपका कोड बनता है, डायगनली अपोजिट रखा जाता है एक दूसरे को, है ना। इसके अलावा बहुत ढेर सारे ऑप्शन हैं। देखिए और भी क्या हो सकता है, कई बार ना प्लेस वैल्यू को जोड़ दिया जाता है। जैसे देखो ऐसे बोलेगा बॉय, है ना, बॉय, बॉय का अब आपको यहाँ पे न्यूमेरिक कोड देगा। अब तक जितना आपने देखा था सब लेटर का कोड था, यहाँ पे न्यूमेरिक कोड लिखेगा। न्यूमेरिक कोड मतलब देखो बॉय को ऐसे लिख देगा। यहाँ पे मैं आपको सॉल्व करते हुए दिखाते हुए चल रहा हूँ ताकि समझ में आए। बॉय के लिए देखो बी का दो होता है, ओ का पंद्रह होता है प्लेस वैल्यू, है ना, और वाई का कितना होता है, देखो आप याद करिएगा जेड का छब्बीस है तो एक कम पच्चीस हो जाएगा, है ना। तो ये टोटल देखिए पच्चीस पंद्रह चालीस और दो बयालीस, ऐसे बोलेगा कि बॉय का कोड कितना है, बॉय का कोड है बयालीस। अब आपसे पूछेगा कि आप बताइए गर्ल का कोड क्या हो जाएगा। अब जब आप प्रैक्टिस में रहेंगे तो आप इसको आसानी से फाइंड आउट कर लेंगे कि बॉय का कोड इसने कितना लिखा है, बॉय का कोड लिखा है बयालीस, है ना, लेटर्स को ऐड किया है तो गर्ल का कोड क्या हो जाएगा, जी का कितना होता है सात, आई का कितना होता है नौ, आर का अठारह और एल का बारह, है ना। इन सबको जोड़ देंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे न्यूमेरिक का मैंने आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया है ना। न्यूमेरिक के बारे में आपको अगली क्लास में डिटेल में बताएंगे कि न्यूमेरिक कितने प्रकार से बन सकते हैं। चलिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस मैं आपको देता हूँ जिसको आप सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। आप देखो क्वेश्चन को ज़रूर हल कीजिए, क्वेश्चन को हल करने से आपको कुछ नया मिलेगा सीखने के लिए। चलिए मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिख रहा हूँ कि किसी निश्चित कूट भाषा में, मान के चलिए यहाँ पे एक कूट भाषा हम लोग अप्लाई करते हैं, है ना। ये कूट भाषा क्या होगा, उसमें क्या कोड बनेगा बता रहे हैं आपको। देखिए आपका पहला क्वेश्चन कुछ ऐसा है, मान लीजिए किसी कोड भाषा में मद्रास को M A D R A S, है ना, मद्रास को लिखा जाता है N B E S B T, है ना, मद्रास को ये लिखा जाता है। तो आपसे पूछा है कि बॉम्बे का कोड बताइएगा, बॉम्बे का कोड क्या होगा, बॉम्बे, है ना। तो आपका पहला क्वेश्चन ये, पहला क्वेश्चन ये कि मद्रास का कोड आपका ये है तो बॉम्बे का कोड क्या होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, देखिए आपको अगला क्वेश्चन मैं आपको ये दे रहा हूँ कि किसी निश्चित कूट भाषा में फिश को एफ आई एस एच, है ना, ये दूसरा क्वेश्चन है कि फिश को लिखा जाता है ई एच आर जी, है ना। तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि चलिए आप बताइएगा उसी कोड भाषा में जंगल का कोड क्या होगा, है ना। जंगल, जंगल का कोड आपको बताना है ना। एक क्वेश्चन आपके लिए और रखते हैं, है ना, एक क्वेश्चन और देखेगा, ये आपका एच डब्ल्यू है ना, कि किसी सांकेतिक भाषा में मान के चलिएगा यहाँ पे वर्ड क्या रखें आपके लिए, है ना, रख लेते हैं हम लोग ऑपरेशन, है ना। तीसरा क्वेश्चन ये है कि किसी सांकेतिक भाषा में operation O P E R A T I O N, है ना, ऑपरेशन, ऑपरेशन को क्या लिखा जाता है, N O D Q B U J P O, है ना, ये लिखा जाता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि उसी कोड भाषा में इनविजिबल को क्या लिखा जाएगा, इनविजिबल, है ना, इसका कोड क्या होगा। तो ये आपके सामने तीन क्वेश्चन आपके एस ए डब्ल्यू के हैं, आप इसको कमेंट करिएगा, इसका आंसर आप ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है। और आपके कमेंट से, लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को पूरा देखिएगा और आपको पसंद आए तो आप लाइक कीजिएगा। साथ में अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर प्रकार के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.